दोस्तो आज मैं आपको दिखाता हूँ अमेरिका के गाउं अमेरिका के गाउं काफी बड़े और हरे बड़े होते हैं यहां के लोगों के पास काफी ज़्यादा मात्रा में खेती के लिए और डेरी फार्मिंग के लिए जमीन होती है अमेरिका के गाओं का जीवन बहुती सांत और सकुन बरा होता है अमेरिका के गाओं काफी ज़्यादा डबलप और समर्द साली होते हैं चलो दोस्तों गाउं की शैर करते हैं और देखते हैं कि अमेरिका के गाउं किस परकार के होते हैं और इन गाउं में क्या क्या होता है अमेरिका के ग्रामिन लोग। अपने दिम की शुरुवाद सबसे पहले मजएदार ब्रेकफास्ट बनाने से करते हैं दोस्तों अमेरिकन लोगों को खाने का बहुत ज़्यादा सौग होता है इसलिए वे अपने breakfast में बहुत ही विविन विविन प्रकार के खाना पसंद करते हैं जातर अमेरिकन ब्रिकफास्ट खाने में टी, हाफ वाइल अग, सैन्विच, कोरिसेंट, पैनकेक, बैकेंड आधिकाप परियोग करते हैं चलो दोस्तों एक नदर डालते हैं अमेरिकन ब्रिकफास्ट पर जातर अमेरिकन ब्रिकफास्ट खाने में टी, हाइल अमेरिकन ब्रिकफास्ट खाने में टी, हाइल रालते हैं ब्रिकफास्ट करने के बाद अमेरिकन सबसे पहले अपनी डेरी फार्मिंग का काम करते हैं वो अपने गाए और अन्य पशु को अपने फार्म में चलने के लिए छोड़ देते हैं दोस्तों अमेरिकन में हर ग्रामिन के पास अपने बड़े बड़े फार्म होते हैं जिसमें वे अपने गाए गोड़े अन्य जानवर को चलाते हैं दोस्तों अपना डेरी पार्म का काम सम करने के बाद अमेरिकन अपना ट्रैक्टर लेकर अपने खेतों के और सेले जाते हैं दोस्तों मैं आपको या बताना जाता हूं कि अमेरिका के हर एक क्रामिन के पास काफिज काफिल ज्यादा मात्रा में खेटी वाली होती है इनके खेट काफिज ज्यादा मातरा में हरे बड़े और उनके पास बहुत उबिण बिविन बटांगी सब्ले होती हैं झाल